तो वल्कम बैक दोस्तो अगपशब.com 94 यूट्यूब चैनल में आज हम आप सको फिर से उख शामदीत यते दोस्तो आज किस इंट्रेस्टिंग वीडियो में हम बात करने जा रही है सीरियर ये रिष्टा क्या किराता है कि अपकमिंग एपिसोड के बाड़े में तो आप लोग का मजीर बगना लेटें चैने शुरू कल्टे इस वीडियो को दोस्तो आगे आने वाली एपिसोड में आप लोगों को देखने को मिलेगा के रोहिट का अर्मान पर फुटे का गुसा क्यूंके दोस्तो आपको बिताते चले के रूही जो है वो सिर्फ और सिर्फ दादी सागे कहने पे घर वापिस आईए वो रोहिट की पत्री बनके यहाँ पे वापिस नहीं आई और आप लोग देखेगे यहाँ पे के रोहिट रूही को अपनाने का और रूही को अपने और उसके रिष्टे में आगे बनने का पूरा-पूरा मौका देता है देकि रूही साब-साब कह देती है के वो तुम्हारे लिए नहीं दादी साब के कहने पे इस घर पे आई है ताकि वो तुम्हारी केर कर सके यहाँ पे दोस्तो रूही उससे डूडिया मनत्री यह हमें देखने को मिलेगी आगे आप लोग देखेंगे के रूही के साथ अपकमिंग ट्रैक में एक खासा होगा यानि के दोस्तो उसके बटे में आग लगेगी और उस बटे को बज़ाएगा रूही और उसकी जान बचालेगा यहाँ पे दोस्तो रूही जो है वो काफी ज़रा सहमी होती है काफी ज़रा प्रेशान होती है ऐसे में दोस्तो रूही जो है वो रूही को संभालता है उसे समझाता है कि यह शायर हमारा साथ तो नहीं टा लेकिन रूही तुमाले लिए बेस्ट पार्णर है तुम उसे अपना लो उसके सार अपनी जिन्दगी की नई शुरुआत करो वो तुमें हमेशा खुश रखेगा ऐसे में दोस्तो रूही फूट फूट के रोने लगती है और उसे पैनिक अटैक भी आते है ऐसे में दोस्तो अर्मान उसे संबालता है और ये सब कुछ देख लेता है रोही और वो इस सब का गलट मतरम निकालता है और इसके बाद उसका फूट ता है दोनों पे गुसा वो कहता है कि पहले रहे तुम ने मेरी और अभीरा बाबी के जिन्दकी खराब की और आगे वो कहता है कि तुम दोनों इस घर में रहते हुए एक साथ एक दूसरे के साथ मूँ कारा कर रहे हो तुम लोगों ने बिल्कुर भी नहीं सोचा कि परिवार का क्या होगा अब दोस्तों यहां पे अर्मान जो है वो समझाने की कोशिश करता है रोहीड को लेकिन दोस्तों रोहीड जो है वो उसकी एक भी नहीं सुनेगा और रोही भी काफी ज़्यादा परेशान हो जाती है कि उसे गलर समझ रहा है रोहीड तो अब कमिंग एपिसोड सीजियर ये रिष्टा क्या किराता है का काफी ज़रा मजदा होने वारे तो देखना बरकुल पर बड़ बुलिएगा सीजियर ये रिष्टा क्या किराता है का अब कमिंग एपिसोड